design and analysis of algorithm में एक topic है asymptotic notation इस topic को जानना बहुत जरूरी है इसलिए कि हम इस पेपर में इस chapter में क्या करते हैं algorithm का analysis करते हैं तो analysis हम किस बैसे पर करेंगे क्या चीज़ कौन सा notation यूज करेंगे कैसे करेंगे ताकि हम algorithm हम select करें कौन सा algorithm सबसे बहतर है यह मैंने आपके सामने एक brief definition लिखा है analysis क्या होता है analysis of algorithm is the determination of the amount of time and space resources required to execute it तो अगर माले हमारे पास एक problem है तो इस problem को solve करने के लिए बहुत सारे solution हो सकते हैं ठीक है तो solution अगर माले आप programming language को तुरू उस problem को solve कर रहें तो solution के पहले हम क्या करते हैं बहुत सारे algorithm लिखते हैं ठीक है एक problem है उसकी बहुत सारे algorithm है और सारे algorithm ठीक है लेकिन सवाल यह है कि कौन सा algorithm उन सब में सबसे बहतर है सबसे अच्छा है तो इसी को हम analysis कहते हैं और इस analysis को कैसे करेंगे हम notations के जरीए से करेंगे क्या apply करेंगे चेक करेंगे कौन कितना कम समय लेता है कौन कितना कम space लेता है जो जितना कम समय लेगा कितना कम space लेगा वो सबसे अच्छा algorithm होता है लेकिन यहां पर सिर्फ theoretical कहने से नहीं होगा बलके उसको हम लोग practically देखना होगा कि कौन सा algorithm सबसे बहतर होगा using asymptotic notation ठीक है तो अब ये तो समझ में आहे गया होगा कि analysis हम क्यों करते है analysis किसी चीज़ के उपर भी जब analysis करते है तो हम देखते हैं कि बहतर क्या है हमारे पास जब एक से ज़्यादा solution हो जाएंगे तो जाहिर से बाद हम सारे solution को नहीं लेंगे हम को एक solution लेंगे जो सबसे बहतर होगा उसी तरीके से यहां पर algorithm में जो कम समय में execute करे और कम space ले उस पर हम ज़्यादा focus करेंगे ठीक है तो यह algorithm analysis थी अब हम आगे देखते हैं हम analysis कैसे करेंगे सबसे पहला जो यहां पर आप देखें हमने तीन तरीके से यहां पर लिखा एक है worst case दूसरा है best case और तीसरा है average कर रहा हूं सबसे पहले वर्स्ट केस यह होता है वर्स्ट केस में क्या होता है कोई भी algorithm में या कोई programming लेगोज में क्या होगा maximum number of steps taken यानि बहुत जारे steps होंगे तो बहुत जारे steps होंगे तो उसके लिए space भी होगा time taking बहुत जादा होगा तो यह हो गया worst case best case में क्या होता है minimum number of steps taken यानि अगर किसी problem को solve कर रहे हैं तो हमारे पास उस problem को solve करने में 5 steps लग रहे हैं तो ज्यादा अच्छा लेकिन अगर इसी को अगर दूसरे solution में देखा जाए तो वहां पर 25 steps लग रहे हैं 25 steps taken यानि कि इसमें क्या average number of space को taken लिया जाता है ठीक है तो यह हो गया average case best case worst case तो हम लोग इस पे basis पे हम लोग analysis करते हैं algorithm का इसके बाद हम देखते हैं जो मेन हमारा topic है asymptotic notation यह है asymptotic notation पहले definition देखते हैं they are used to analyze algorithms running time by identifying its behavior as the input size for the algorithm increases यह asymptotic notation generally जो है यह mathematics से इसके से यह mathematical symbols होते हैं जिसको हम लोग time complexity के best पे algorithm को analysis करते हैं next क्या है this is also called algorithms growth rate ठीक है तो एक यह हो गया और एक यह हो गया उसके बाद इसको मैंने बताए आपको जो mathematics से ही लिया गया है और हम लोग mathematically इसको देखेंगे वैलू को पूट करेंगे उसके बाद इसको find करेंगे आप देखते हैं कौन-कौन से notation जो है इसमें use किया जाएगा यहाँ पर देखें आप यहाँ पर है जो notations use किया जाते हैं algorithm analysis के उपर तो उसमें सबसे पहला है big O इसकी symbol है दूसरे किया है big omega यह इसकी symbol है और उसके बाद theta है big O जो है यह हमेशा upper bond के लिए यूज किया जाता है ठीक है और omega जो है जिसको big omega कहते हैं यह lower bond के लिए यूज किया जाता है और theta जो है यह average bond के लिए यूज किया जाता है को भी function जब होगा तो उसको हम देखेंगे यह big O है यह omega है big omega यह theta है उसके साथ साथ आप एक चीज और देखें जो मैंने टॉप में लिखा यह order है इसको जानना बहुत जरूरी है यह जो है यह आपका order है यह जो मैंने blue color में लिखा यह आपका ff of n function actually function यह है और इसके जितनी पर right side में है यह आपका upper bound है यह क्या आपका upper bound याद रहे है यह आपका upper bound है ठीक है ना और यह जो left side में है यह क्या है lower bound lower bound अगर आपने यह order देख लिया कि n के पहले root n log n 1 और n के बाद n log n n square n cube 2 to the power n 3 to the power n n to the power n यह है तो यह आपका big o तो अगर आपको किसी भी question को उठाएंगे solve करेंगे तो आपका this side का जो भी आएगा ना आप वहाँ पे easily वहाँ आप बता सकते हैं यह big o है f of n अभी मैं आगे बताऊंगा इसको details में तो आप देखेंगे कि कितना आसानी से हम इसको find कर सकते बीग होगा या big omega होगा इधर जो है यह omega यह lower bound इधर जो है यह आपका यह आपका big o आ जाएगा यहाँ पर ठीक है और यह जो average case होता है average यह आपका यहाँ पर ठीक है तो इस चीज़ को आप देखेंगे one by one करके तो आपको समझ में आ जाएगा तो जेनरली हम लोग यह algorithm के जो analysis करते हैं वो हम लोग उसकी time complexity के उपर करते हैं और उसकी जो तीन notation है यहाँ पर asymptotic notation जिसको हम लोग कहते हैं इस पर फोकस करते हैं यह order को आप याद रखें और इसके बद नेक्स लेक्चर में आपको हम big o big omega और थीटा के बारे बताएंगे और इसकी graph से दिखाएंगे कि इसकी functions को कैसे find करते हैं